नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bose study में। मैं हूं आकाश आप सभी के साथ। दोस्तों हम करने वाले हैं आज 12 जुलाई की करंट अफेयर। तो दोस्तों क्लास शुरू करने से पहले एक बार क्लास को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, जिससे वो भी क्लास से जुड़ सकें और क्लास को देख सकें। तो साथियों हम वही न्यूज़ कवर करेंगे अपनी क्लास में जो हमारे एग्जाम बेस के लिए महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि साथियों न्यूज़ तो बहुत बन रही है पर जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगी हम उसे कवर करेंगे। तो दोस्तों देखते हैं कि क्या चल रहा है देश और दुनिया में और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ है हमारे एग्जाम बेस से। तो साथियों फर्स्ट पॉइंट है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन की छत पर अशोक स्तंभ की कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया। किसका किया है? तो अशोक स्तंभ का अनावरण अनावरण किया है। और दोस्तों यह कैसी प्रतिमा है? तो यह कांस्य की प्रतिमा है। और कहाँ पे किया है? तो नए संसद भवन की छत पर किया है। ये देखिए यह प्रतिमा है अशोक की और यह प्रधानमंत्री मोदी जी खड़े हुए हैं। किसकी प्रतिमा है? तो अशोक की। अब दोस्तों यह कितने मीटर की है? तो इसकी जो ऊंचाई है वो है 6.5 मीटर की ऊंचाई है। और साथ ही इसकी जो वजन है वो है पचानवे किलोग्राम का वजन है। कितना वजन है? तो पचानवे किलोग्राम का इसका वजन है। और दोस्तों कहाँ पे की गई है? तो नए संसद भवन की छत पर इसका अनावरण किया गया है। और दोस्तों बात करें अशोक स्तंभ के बारे में, तो अशोक स्तंभ भारत का राष्ट्रीय प्रतीक है और भारत सरकार ने इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया था। प्रतीक के नीचे मुंडक उपनिषद में लिखा गया सूत्र है सत्यमेव जयते, और इसे किस भाषा में लिखा गया है? तो देवनागरी लिपि में इसे लिखा गया है। अशोक स्तंभ कहाँ पे स्थित है? तो सारनाथ में स्थित है, उत्तर प्रदेश में। कहाँ पे है? सारनाथ में। दोस्तों अगर बात करें मौर्य वंश की, तो अशोक जो थे वो किस वंश से बिलोंग करते थे? तो मौर्य वंश से ही बिलोंग करते थे। मौर्य वंश के तीसरे शासक थे। कौन से नंबर के थे? तीसरे शासक। सम्राट अशोक ने सारनाथ में स्तूप का निर्माण कराया और इसी को अशोक स्तंभ कहते हैं। इसके अलावा साथियों अशोक ने कई और जगह भी अपने अभिलेख स्थापित कराए थे, लेकिन साथियों जो यहाँ पर कराया था सारनाथ में वो अशोक स्तंभ था और वहीं से हमने इसे लिया है। अशोक ने लगभग दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया था और कलिंग की राजधानी तोसली पर अधिकार कर लिया। और दोस्तों वहाँ के राजा क्या थे? राजा कौन थे? आप मुझे कमेंट करके बताइए कि कलिंग के राजा कौन थे। दोस्तों अशोक के तेरहवें शिलालेख में कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है। कौन सा शिलालेख है? तेरहवां शिलालेख है। और साथियों इसी शिलालेख में अशोक ने कहा था उनके हृदय परिवर्तन की बात, हृदय परिवर्तन की बात कही गई है। कौन सा शिलालेख में? तो तेरहवें शिलालेख में। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, उत्तर प्रदेश भारत में तेरह एक्सप्रेस वे में बनने वाला पहला राज्य बना। तो उत्तर प्रदेश भारत में तेरह एक्सप्रेस वे बनाने वाला पहला राज्य बन चुका है। साथियों एक बार याद रखना कि कोई भी देश, कोई भी राज्य, कोई भी स्थान वो तभी डेवलप होगा जब उसके वहाँ के रोड अच्छे होंगे, क्योंकि दोस्तों हमारा ट्रांसपोर्ट का काम जो होता है वो रोड के अनुसार ही होता है। और दोस्तों अगर रोड का विकास नहीं होगा तो समझ लीजिए आप कि देश का विकास नहीं होगा। तो देश के विकास के लिए ज़रूरी है कि वहाँ के जो रोड हैं वो बहुत ही अच्छे होने चाहिए। और उत्तर प्रदेश में फ़िलहाल यह काम किया जा रहा है तो यह बहुत ही अच्छी बात है, यानी कि उत्तर प्रदेश का विकास का समय अब आ चुका है।
दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन वाराणसी, उत्तर प्रदेश में ही किया था। और दोस्तों, इसमें किस किसने सहयोग किया था? तो इसका आयोजन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने, यूजीसी ने और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ने मिलकर किया था। और अभी यूजीसी का अध्यक्ष कौन है? तो जगदीश कुमार अभी यूजीसी के अध्यक्ष हैं। इसके अलावा दोस्तों, अभी हाल ही में आम महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया था। कहाँ पे किया गया है? लखनऊ, उत्तर प्रदेश में किया गया है, जो इंडिया में आम हमारे लिए सबसे अधिक विश्व में पैंसठ परसेंट आम देखने को मिलती हैं। और यहाँ के सीएम कौन है? योगी आदित्यनाथ। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए कि यहाँ की जो महिला गवर्नर है वो कौन है। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट आपका है, विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है यह दिवस? तो 11 जुलाई को मनाया जाता है। कौन सा है? विश्व जनसंख्या दिवस। और पहली बार कब मनाया गया था? तो पहली बार उन्नीस सौ नवासी को मनाया गया था। और इसकी थीम क्या है? तो थीम इसकी है आठ बिलियन की दुनिया। यानी कि दोस्तों अब आठ बिलियन लोग हमारे पूरे विश्व में हो चुके हैं। कितने हो चुके हैं? आठ बिलियन लोग। भारत की जनगणना दोस्तों, पहली जनगणना कब हुई थी? तो भारत में पहली बार जनगणना वायसराय लॉर्ड मेयो के समय अठारह सौ बहत्तर में शुरू हुई थी। यह भारत की पहली जनगणना थी। लेकिन नियमित रूप से 10 साल की जनगणना कब स्टार्ट होती है? तो अठारह सौ इक्यासी में स्टार्ट होती है। किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में यह स्टार्ट होती है। अगर हम बात करें नियमित रूप से 10 साल की, पहली जनगणना कब हुई थी साथियों? तो अठारह सौ बहत्तर में हुई थी। लेकिन नियमित रूप से 10 साल की जनगणना कब स्टार्ट हुई थी? तो रिपन के समय स्टार्ट हुई थी, अठारह सौ इक्यासी में स्टार्ट हुई थी। जनसंख्या और जनगणना संविधान की कौन सी सूची में आता है? तो दोस्तों समवर्ती सूची में आता है, जो अनुसूची कौन सी है? सात है। कौन सी है? सेवन नंबर की अनुसूची, समवर्ती सूची, याद रखना, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आयुक्त कौन थे? तो चंद्रमौली थे इसके आयुक्त। और यह कौन सी नंबर की जनगणना थी? तो पंद्रहवीं जनगणना थी है। विवेक जोशी जो 2021 के जनगणना आयुक्त थी। और 2011 में जनगणना के अनुसार नागालैंड एकमात्र ऐसा राज्य था जिसमें जनसंख्या में वृद्धि के बजाय कमी देखने को मिली थी, वरना साथियों हर एक राज्य में वृद्धि ही देखने को मिली थी। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों, गीगा में संपर्क समाधान नामक पायलट परियोजना शुरू करने के लिए दूरसंचार विभाग के साथ एस्ट्रोम ने हस्ताक्षर किए। किसने हस्ताक्षर किए हैं? तो एस्ट्रोम ने हस्ताक्षर किए हैं। और किसके लिए किए हैं? तो साथियों जो आपका पायलट है परियोजना उसके लिए है हस्ताक्षर किए गए हैं। उद्देश्य क्या है इसका? तो ग्रामीण भारत में इंटरनेट कनेक्टिविटी को बेहतर बनाना है, क्योंकि साथियों ग्रामीण भारत में इंटरनेट की काफ़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, वहाँ नेटवर्क की नहीं आती, इसलिए साथियों उन्होंने क्या किया है, आपस में बॉन्डिंग की है और इस पर अब कार्य किया जाएगा। भारत का दोस्तों पहला five G test bed IIT Madras के नेतृत्व में विकसित किया गया था। इसके अलावा भी हाल ही में आईआईटी हैदराबाद में प्रौद्योगिकी नवाचार केंद्र तिहान का भी उद्घाटन किया गया है। कहाँ किया गया तिहान का उद्घाटन? तो आईआईटी हैदराबाद में इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, Indian Institute of Science Bengaluru के शोधकर्ताओं ने आर्यभट्ट प्रथम नामक एनालॉग चिपसेट का एक प्रोटोटाइप विकसित किया। किसने किया है? तो दोस्तों Indian Institute of Science Bengaluru ने किया है। और क्या किया है? तो आर्यभट्ट प्रथम नाम से किया है। क्या है ये? चिपसेट है जो प्रोटोटाइप इसका नाम दिया है। यह चिपसेट कहाँ लगाया जाएगा? तो कंप्यूटर में इसका इस्तेमाल किया जाएगा। और भारत का पहला स्वदेशी उपग्रह जो आर्यभट्ट था उसे कब लॉन्च किया गया था? तो 19 अप्रैल 1975 को भारत का पहला स्वदेशी उपग्रह आर्यभट्ट को हमने लॉन्च किया था। और दोस्तों यह वो चिपसेट है जो आपके कंप्यूटर में लगाया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अभी हाल ही में कर्नाटक ने एस एम कृष्णा, आन एन आर नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण को पहले कैंपगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार देने की घोषणा की। एस एम कृष्णा कौन है? तो साथियों एस एम कृष्णा कर्नाटक के पूर्व सीएम रह चुके हैं, नारायण मूर्ति इन्फोसिस के पूर्व हेड और प्रकाश पादुकोण तो यह पूर्व खिलाड़ी हैं, बैडमिंटन खिलाड़ी। इसके अलावा दोस्तों कर्नाटक में काशी यात्रा यो-, योजना का भी आरंभ हुआ है। अभी किसका हुआ है? काशी यात्रा योजना का। और किसके लिए की गई है? तो वाराणसी में स्थित जो आपका काशी मंदिर है उसके लिए यह योजना स्टार्ट की गई है। न इसके अलावा दोस्तों पशुपालन मंत्रालय ने बेंगलुरु में वन हेल्थ पायलट प्रोजेक्ट भी लॉन्च किया। यह कहाँ किया गया है? तो यह भी बेंगलुरु में किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है आपका, भारत का पहला एलिवेटेड शहरी एक्सप्रेसवे द्वारका एक्सप्रेसवे होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए, क्योंकि दोस्तों यह दिल्ली को बाईपास करेगा। किसके लिए? दिल्ली को बाईपास। इससे क्या होगा साथियों, जो दिल्ली में आपका पॉल्यूशन फैलता है गाड़ियों के द्वारा वो नहीं फैलेगा। जो वाहन दिल्ली छोड़कर दिल्ली से बाहर जाना चाहते हैं तो दोस्तों उनके लिए यह एक्सप्रेसवे बनाया जा रहा है, जिन्हें दिल्ली में कोई काम नहीं है। इसकी लंबाई कितनी होगी? तो इसकी लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर की होगी। हरियाणा में है उन्नीस किलोमीटर की होगी और दिल्ली में है लगभग दस किलोमीटर की होगी। इसमें जो लागत लगी है वो कितने की लागत है? तो नौ हज़ार करोड़ की इसमें लागत खर्च होगी। और यह प्रोजेक्ट कब तक पूरा होगा? तो दोस्तों 2023 तक यह प्रोजेक्ट पूरा होगा। मैंने अभी आपको बताया था कि जो रोड विकसित हो जिस देश के, वो उस रोड में क्या होगा, उस देश में क्या होगा, बहुत अधिक तरक्की होगी और उन्नति की ओर बढ़ेगा। तो दोस्तों बहुत ज़रूरी है हमारे देश के लिए कि हमारे जो रोड हों बहुत अच्छे होने चाहिए। इसके अलावा दोस्तों और बात, तो सार्वजनिक परिवहन रोप वे को इस्तेमाल करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा था? तो वाराणसी था। और रोप वे के लिए पर्वतमाला योजना चलाई गई थी। कौन सी योजना चलाई गई थी? पर्वतमाला योजना। किसके लिए? रोप वे के लिए। इसके अलावा दोस्तों भारत के वाड़नेर में नेशनल हाईवे पर देश की पहली लैंडिंग एयर स्ट्रिप का शुभारंभ किया गया था और इस हाईवे पर हरक्यूलिस विमान की पहली इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई थी। यानी और ये कौन सा है? यह वाड़नेर में है N H nine twenty five A. अब दोस्तों याद रखना, जो पहली लैंडिंग कराई गई थी आपकी इमरजेंसी लैंडिंग प्लेन की, तो कौन सी रोड पर कराई गई, सड़क पर कराई गई थी? तो कहाँ कराई गई है? N H nine twenty five A national highway पर। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये कि साथियों अब क्या हो रहा है, हमारी भारत सरकार ये सोच रही है कि अगर इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़े किसी प्लेन की तो साथियों रोड भी ऐसे होने चाहिए कि वहाँ पे प्लेन की इमरजेंसी लैंडिंग करा सकें। इसीलिए उन्होंने कैसे क्या किया, यह रोड बनाई है और आगे भी ऐसी रोड अब बनाई जाएंगी।
हाल ही में स्टील प्लेट के उपयोग से निर्मित पहली छः लेन वाली राजमार्ग सड़क का उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो सूरत में किया गया था। जो आपके स्टील के बेस्ट पदार्थ होते हैं उससे यह रोड बनाई गई थी। कहाँ बनाई गई है? सूरत में, और छः लेन वाली है रोड है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच फोर्टी फोर है, जो पहले एन एच सेवन हुआ करता था उसका ही नाम बदल कर दिया एन एच फोर्टी फोर। और इसकी लंबाई कितनी है? तो सैंतीस सौ पैंतालीस kilometre N H forty four की लंबाई है और यह भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग है। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, I N S Vikrant विमान वाहक पोत को आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर 15 अगस्त को देश को समर्पित किया जाएगा। अब दोस्तों यह हमारे लिए बहुत ही अच्छा अवसर है, बहुत ही अच्छा फ़ायदा है इस, इससे होगा, क्योंकि दोस्तों जो हमारे विमान है वो इस पर हम आराम से लैंड कर सकते हैं कहीं पर भी। तो I N S Vikrant क्या है? यह स्वदेशी विमान है जो यानी कि हमने खुद ही इसे बनाया है। और इसे किसने बनाया है? तो इसे नेवी और कोचिंग शिपयार्ड ने बनाया है। ये क्या लिख दिया मैंने, कोचिंग, कोचिंग से प्यार, ये नहीं है दोस्तों, इसे नेवी और कोचिंग शिपयार्ड ने मिलकर बनाया है। और दोस्तों यह वो आपका जो है I N S Vikrant है और इस पर क्या होंगे, हमारे जो प्लेन हैं वो कभी भी इस पर लैंडिंग कर सकती हैं। कौन सा है? I N S Vikrant. कब होगा? तो पंद्रहवीं, पंद्रह अगस्त को होगा, पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर। इसके अलावा दोस्तों प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत विकसित पनडुब्बी कौन कौन सी हैं? तो I N S Kalvari है, I N S Khanderi है, I N S Karganj है, I N S Vela, I N S Vagir और I N S Vagsheer. ये कौन है? यह पचहत्तर प्रोजेक्ट के तहत बनाई गई हमारी पनडुब्बी है। इसके अलावा दोस्तों ऑपरेशन संकल्प में हमने I N S तलवार का उपयोग किया गया था और इसका आयोजन कहाँ किया हमने? तो फारस की खाड़ी में इसका आयोजन हुआ था। किसका? ऑपरेशन संकल्प का आयोजन फारस की खाड़ी में हुआ था। इसमें कौन गया था? इसमें हमारा I N S तलवार गया था। I N S Valsura को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया। किसे? I N S Valsura को प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया गया। और दुनिया का सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास जो अमेरिका में आयोजित हुआ था और वहाँ पे कौन गया था दोस्तों? तो इसमें हमारा I N S Satpura गया था। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए कि दुनिया का सबसे बड़ा नौसैनिक अभ्यास कौन सा है, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया है और मुझे लगता है कि आपने अच्छे से पढ़ा भी होगा। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, वाई एस आर कांग्रेस का जीवन पर्यंत अध्यक्ष Y S R Jaganmohan Reddy को चुना गया। अब दोस्तों हुआ क्या है, जो जगनमोहन रेड्डी हैं अब इन्हें जब तक जब तक ही जिंदा रहेंगे, जी, जीवित रहेंगे, तब तक दोस्तों यह इसके वाई एस आर कांग्रेस के अध्यक्ष रहेंगे। पहले दोस्तों क्या हुआ था, जो वाई एस आर कांग्रेस है जो पहले कांग्रेस में ही थी, कांग्रेस का हिस्सा थी, लेकिन दोस्तों 2011 में वाई एस आर कांग्रेस को कांग्रेस से Y S R Congress Congress से अलग हो गई। और दोस्तों ये रेड्डी जी कौन है, तो जगनमोहन रेड्डी अभी आपके आंध्र प्रदेश के सी एम हैं। और बात करें दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की I N C की, तो I N C की स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी, कितने हैं, पचासी है, अठारह सौ पचासी को हुई थी। और किसने की थी, तो ए ए ह्यूम के द्वारा की गई थी।
इसकी अध्यक्षता पहली बार किसने की थी? तो डब्ल्यू सी बनर्जी ने इसकी अध्यक्षता की थी, यह पहले इसके अध्यक्ष थे। और पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो पहले मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे और इन्होंने तीसरे अधिवेशन में इसकी अध्यक्षता की थी और यह अधिवेशन मद्रास में आयोजित हुआ था। इसके अलावा आईएनसी के पहले अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूल थे। कौन थे? George Yule. और गांधी जी ने कब की थी? तो गांधी जी ने एक बार सिर्फ इसकी अध्यक्षता की है, एक बार, और वह कहाँ की है? वेल बेलगाम अधिवेशन की अध्यक्षता की है 1924 में। कब की थी? बेलगाम अधिवेशन था 1924 में इसकी अध्यक्षता गांधी जी ने की है, बस एक बार। नेक्स्ट पॉइंट है साथियों, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय प्रशिक्षु मेले का आयोजन किया गया। कहाँ किया गया है? तो दोस्तों किसने किया है? तो कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने इसका आयोजन किया है। उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है विद्यार्थियों को कुशल बनाना, उनकी स्किल को बढ़ाना, उन्हें डेवलप करना, जिससे दोस्तों क्या होगा, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिल सके। यह इसका उद्देश्य है। इसके अलावा दोस्तों अभी हाल ही में जो और भी महोत्सव है वो देख लेते हैं। तो मरु महोत्सव, अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? राजस्थान में मनाया जाता है। कचाई लेमन महोत्सव मणिपुर में आयोजन होता है इसका। थाई पुष्पम महोत्सव कहाँ होता है? तो तमिलनाडु में इसका आयोजन होता है। वोनालू और वातुकम्मा महोत्सव कहाँ होता है? तेलंगाना में। रज और रथ यात्रा महोत्सव उड़ीसा में होता है। अम्बुबाची मेला कामाख्या माता मंदिर असम में इसका आयोजन होता है। और हरियाली महोत्सव भी कहाँ मनाया गया था? तो दिल्ली में मनाया गया था। आम महोत्सव मैंने आपको पीछे बताया था अभी कि लखनऊ उत्तर प्रदेश में इसका आयोजन हुआ था। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ हमारी क्लास कंप्लीट होती है। अब दोस्तों एक बार क्लास को शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, जिससे वो भी क्लास से जुड़ सकें और क्लास को देख सकें। दोस्तों जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया वो लाइक कर दो, और जिन्होंने क्लास को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों मिलते हैं कल, तब तक अपने आप पढ़ाई को कंटिन्यू कीजिएगा और बेइंतहा पूरी जान से अपनी पढ़ाई कीजिएगा। तो।